वल्कम टो मैं चैनल फ्रेंड्स आज जम्डुक देखने वाले हैं क्लास 12 के पॉयम करबक जो मलिक मुहमद जैसी के दौरा दिखा गया है जैसी निर्गुन भक्तिधारा के प्रेम मारगी साखा के प्रूंग कभी है और ये उच्च कोटी के सरलेवे मुकदार सूफी महात्मा थे मलिक मुहमद जैसी का जन्म 1492 इस्वी के आसपास माना जाता है वर्स और तारिक कोई निश्चित नहीं है जैसी जी उत्तर प्रदेश के जैस नाम गौंँ में जन्म लिये जिसके बज़े से उनके नाम में जैसी आता है उनके पिता का नाम मलिक सिख ममरेज बताया जाता है जैसी कुरूप उक काने थे मतलब वो एक आँख से नहीं देख पाते थे और उनके बाएं कान में भी कम सुनाई पड़ता था उनकी दचनाएं बहुत सारे हैं जिसमें पदमावत, अखरावट, आखरी कलाम, कहरनामा, चितररेखा, कानावत, आधी परमुक हैं जायसे की मिर्तियू 1548 के करीब हुई और यह स्वर्ग को सिधार गए इस्ट्रेंट्स, तो चलिए पोएम सुरू करते हैं इसमें हर लाइन का आपको समड़ी दे दिया गया है जिससे की आप एक्जाम में लिख पाएं तो पहला लाइन से स्टार्ट करते हैं यहां मुहमद उस सब्द वो खुद के लिए प्रयोग कर रहे हैं और कहते हैं कि मैं एक आँख से देने देखने वाला हूँ और मेरे एक आँख होने के बाबजूद और मेरे कुरूप सूरत के बाबजूद लेकिन मैं गुनवान हूँ और जब मेरी कविता को कोई सुनता है तो वो मोहित हो जाता है बस सुनता ही चला जाता है इसी वज़े से आंख एक होना महतपूर्ण नहीं है गुन्न महतपूर्ण होता है इस पंक्तिक में जो की पदमावत उनकी महान काववे से लिया गया है इसमें वो कहते हैं कि वो भगवान ने उन्हें चांद की तरह इस धर्ती पे रलाया लेकिन चांद की तरह उनमें भी कुछ धब्बे कलंक या धब्बा दे दिया कमिया दे दी लेकिन उनके काववे किसी चांद की तरह पुड़े जगह को रोशन कर रहा है जिस तरह से सुक्र अपने चास पास के सभी के सभी नक्षत्रों को रोशनी देता है उसी तरह से इनके काव्वे सबी को रोशनी दे रही है, इनकी काव्वे सब को प्रेढ़ना दे रही है जो लहि अंबही डाव ना होई, तो लही सुगंद बसाई नस सोई इस लाइन में कभी कहते हैं कि कभी कहते हैं जब तक आम के पेर में नुकीली मंज़र नहीं आती है तब तक आम के पेर में सुगंध नहीं आता है मतलब कुरूपता या ये जो कमिया है ये कमिया उसको और खुबसूरत बनाती है क्योंकि आम के पेर में जब तक वो नुकीला मंजर नहीं आएगा तब तक उसमें सुगंद नहीं आ सकता है किना समुद्र पानी जो खारा तो अतिभय असुच अपारा इस पंक्ती में कभी कहते हैं कि समुद्र का पानी खारा होता है इसी लिए वो संपूर्ण संसार में व्याप्त है वो बहुत जादा है बहुत बड़ी संख्या में है उसमें भी एक कमी है लेकिन इस कमी के वज़े से ही उसका बहुत विशाल जगह में फैलाव है और यह कमी उसके लिए फाइदे मंद भी है आगे कभी कहते हैं जो सुमेरू तिर्शूल बिनासा भाग कंचन गिरी आग अकासा मतलब सुमेरू परवत पर जब तक तिर्शूल से उसे वार करके तोरा नहीं गया तब तक वह सोना का नहीं बन पाया अर्थात किसी भी चीज़ को खुबसूरत होने के लिए उसमें थोड़े ना थोड़े परिसानियों को जहलना परता है या कोई ने कोई परिसानी जहलना परता है वही बताना चाह रहे हैं कभी आगे कहते हैं जो लही घड़ी कलंक ना पड़ा काच होई ना कंचन कड़ा अर्थात जब तक किसी पदार्थ को कच्चा धातो को किसी सोने के पात में रखकर गलाया नहीं जाता है तब तक वह पूर्ण सुद्ध सोना नहीं बन पाता है सुद्ध सोना बनने के लिए उसे गलना पड़ेगा तब हो जाके सुद्ध सोना बनेगा एक नैंजस दर्पन ओते ही निर्मल वाट सब रूप वंत गाही मुख जैवे कर चाओ इसमें जैसी जी कहते हैं कि वह एक आँख के होते हुए भी एकदम किसी दर्पन के तरह निर्मल है साफ है उनके अंदर अलग विचार और बाहर अलग विचार नहीं है और इसी वज़े से बरे बरे रूपवान लोग उनके सामने जुक जाते हैं उनके चरन पकारते हैं और उनके जैसा लालसा करते हैं कि वो भी हो जाए कभी इसमें अपने सबसे ज़्यादा प्रशिद महा काब्बे पदमावत के बारे में कहते हैं कि इस पदमावत को जिसने भी सुना है जिससे भी उन्होंने सुनाया है उन्होंने इसमें प्रेम के पीरा को महसूस किया है और कभी कहते हैं कि उन्होंने इस काब्बे को अपने खून को लई बना कर जोरा है और उससे ज्यादा उन्होंने इसे अपने आशियों से भीगो के बनाया है यह कमाल की किर्थी है यह कमाल का महा काववे है उनका इसमें सौर्ज का परीचे है प्रेम का परीचे है मतलब एक संपूर्ण महा काववे है यह कभी कहते हैं कि पन्वावत जैसे महाकावक की रचना इसलिए उन्होंने की क्योंकि जब वो नहीं रहेंगे मतलब अब जब की वो नहीं है तो उनकी महान रचना पदमावत आज भी पढ़ी जाती है लिखी जाती है और दूसरों के द्वारा प्रशंसा की जाती है मतलब कि वो रहे ना रहे पद्मावत आज भी उतनी ही परसुद है और इतना ही नहीं उस पद्मावत में जो महान राजा रत्न सेन थे रूपवती पद्मावती थी या फिर बुद्धिमान सुवा रागव चेतन अलाउद्दीन कोई भी नहीं रहा लेकिन उनका येस रह गया सिर्फ और कुछ नहीं धानी सोई जस किर्थी जासु फूल मरे पय मरे नबासु इस पंक्ति के दौरा कहते हैं पुरुष से धन्न है जिसकी किर्थी और प्रतिस्था इस संसार में है उसी तरह रह जाती है जिस प्रकार पुस्प के मुर्जा जाने पर भी उसका सुगेंद रह जाता है मतलब कि आपकी कीर्थी आपकी मृतिव के बाद भी रहती है इसी लिए अच्छी कीर्थी करती रहनी चाहिए कई जगत ना जस बेचा कई न लिना जमोल जो यह पढ़ कहानी हम सवेरे दूई बोल इस संसार में यस को ना बेचा जा सकता है ना ही खड़ीदा ज पैलती है और उन्होंने कहा कि इस कविता को इस महाकाव्य को उन्होंने अपने खूम से लिखा है इसी लिए उन्हें हमेशा दो पंक्ती में दो सब्द में याद रखेंगे लोग चलिए स्ट्रेंट्स आगे चलते हम लोग इससे रिलेटेट कुछ आपजेक्टिब और सब सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि वीडियो को लाइक करने के बाद कुछ एनर्जी मिलती है तो चलिए स्टार्ट करते हैं झाल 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 झाल